नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Bihar Board ने Inter व मैट्रिक का model paper व प्रश्न पत्र किया जारी। Bihar Global Investor Summit में शामिल होने वाले निवेशक को घुमाया जाएगा औद्योगिक परिसर। 25 दिसंबर से पहले बिहार की सबसे ऊंची इमारत का होगा सौंदर्यीकरण। 24 दिसंबर को बनारस में रैली करेंगे सीएम नीतीश। रिंकू सिंह की युवराज सिंह की तुलना पर सुनील गावस्कर का बयान। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Bihar Global Investor Summit में शामिल होने वाले निवेशक को घुमाया जाएगा औद्योगिक परिसर। तेरह चौदह दिसंबर को बिहार की राजधानी पटना में आयोजित होने वाले बिहार बिजनेस 2023 में बिहार सरकार के उद्योग विभाग के द्वारा खास तैयारी की गई है। बता दें कि इस दौरान देश और विदेश से आ रहे निवेशकों को राज्य के इंडस्ट्रियल एनवायरनमेंट से परिचित कराने के लिए पटना के औद्योगिक क्षेत्र का भ्रमण कराया जाएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस अंतर्राष्ट्रीय आयोजन में 600 से अधिक भारत और 13 देश के निवेशक शामिल होने वाले हैं। इसके बारे में जानकारी उद्योग विभाग के अपर मुख्य सचिव संदीप पौंड्रिक के द्वारा दी गई है। मालूम हो कि इन्वेस्टर समिट ज्ञान भवन में आयोजित किया जाने वाला है, जिसमें बिहार के मुख्यमंत्री Nitish kumar की मौजूदगी सबसे अहम होगी। Bihar Board ने Inter व मैट्रिक का model paper व प्रश्न पत्र किया जारी। अगर आप भी उन छात्रों में हैं जो Bihar Board Inter व मैट्रिक वार्षिक परीक्षा 2024 में शामिल होने वाले हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि इसको लेकर बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के द्वारा model paper के साथ साथ मॉडल प्रश्न पत्र जारी कर दिया गया है। ऐसे में जारी किए गए model paper से यह साफ हो गया है कि इस बार भी प्रश्नों की संख्या विकल्प के तौर पर दोगुनी है। मालूम हो कि Inter व मैट्रिक दो हजार चौबीस की वार्षिक परीक्षा में सभी खंडों में दो गुने प्रश्न होंगे, लेकिन उनमें से स्टूडेंट्स को आधे का ही जवाब देना होगा। वहीं वे अभ्यर्थी जो model paper व मॉडल प्रश्न पत्र डाउनलोड करना चाहते हैं वह Bihar Board की website H T T P colon slash slash Bihar board online dot Bihar dot G O V dot in पर जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। गया में पर्यटकों के लिए हेलीकॉप्टर सेवा हुई शुरू। बीते दिन रविवार से बोधगया घूमने आने वाले पर्यटकों को हेलीकॉप्टर की सेवा उपलब्ध हो गई है। ऐसे में अब पर्यटक बोधगया और गया के मुख्य पर्यटक स्थल पर एरियल व्यू ले सकेंगे। मालूम हो कि एरियल व्यू की शुरुआत महाबोधि मंदिर, विष्णुपद मंदिर, प्रागबोधि और प्रेत शिला से हुई है। ऐसे में यह पर्यटक जो इस एरियल व्यू का मजा लेना चाहते हैं वे मात्र सात हजार रुपए शुल्क चुकाकर इसका मजा ले सकते हैं। बता दें कि बीते दिन गया जिलाधिकारी डॉक्टर त्यागराजन एस एम के द्वारा महाबोधि मंदिर और विष्णुपद मंदिर का एरियल व्यू लिया गया। Janakpur Dham में अनाज से तैयार की जा रही राम सीता की भव्य कलाकृति। नेपाल के Janakpur Dham में श्री राम व जानकी विवाह को लेकर गेहूं, चना, उड़द, मक्का व मूंग सहित ग्यारह तरह के एक सौ एक क्विंटल अनाज से सीता राम की कलाकृति का निर्माण किया जा रहा है। बता दें कि यह कलाकृति एक सौ इक्कीस फीट लंबी और इक्यानवे फीट चौड़ी है। इसका निर्माण मध्य प्रदेश के हरदा जिले से शिल्पकार सतीश गुर्जर और उनके आठ सदस्यीय टीम के द्वारा किया जा रहा है, जो कि चौदह दिसंबर तक पूर्ण हो जाएगा। वहीं विवाह पंचमी के समापन के बाद इसमें से जो पंद्रह प्रतिशत अनाज मिक्स हो जाएंगे उसे गौशाला को दे दिए जाएंगे और बाकी बचे सुरक्षित अनाज को अनाथ आश्रम, वृद्धाश्रम व बालाश्रम को भेजा जाएगा। इस बारे में समिति के संयोजक जितेंद्र कुमार महासेठ के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया कि कलाकृति निर्माण, सजावट व अन्य व्यवस्था में करीब तेरह लाख पचास हजार भारतीय रुपए खर्च होंगे।
वाल्मीकि टाइगर रिजर्व में दुर्लभ पशु गौर की संख्या में हुई बढ़ोतरी। बिहार के वाल्मीकि टाइगर रिजर्व में जिस तरह बाघों की संख्या में वृद्धि हो रही है, ठीक उसी तरह दक्षिण पूर्व एशिया में पाए जाने वाले दुर्लभ गौर की भी आबादी में बढ़ोतरी हो रही है। मालूम हो कि गौर की आबादी पिछले बत्तीस साल में पाँच से दो सौ के पार पहुंच गई है। उन्नीस सौ नब्बे में वीटीआर में पांच गौर देखे गए थे। इसके बाद दो हज़ार उन्नीस में इनकी संख्या एक सौ पचास के पार गई और अब दो हज़ार तेईस में इनकी संख्या दो सौ के पार चली गई है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि वाल्मीकि टाइगर रिजर्व की गौर संरक्षण के मामले में दो हज़ार बीस में अवार्ड भी मिल चुका है। वहीं अगर गौर की आबादी बढ़ती है तो बाघों की आबादी भी बढ़ रही है, क्योंकि बाघों को पर्याप्त भोजन मिल रहा है और साथ ही छोटे मांसाहारी जानवरों को भी आसानी से भोजन मिल रहा है। गौर की संख्या में वृद्धि हो, इसके लिए वाल्मीकि टाइगर रिजर्व में पंद्रह सौ हेक्टेयर में ग्रासलैंड विकसित की गई है और साथ ही गौर को यहाँ पर्याप्त भोजन मिलते रहे, इसके लिए पानी के पचास से अधिक छोटे छोटे तालाब तैयार किए गए हैं। पच्चीस दिसंबर से पहले बिहार की सबसे ऊंची इमारत का होगा सौंदर्यीकरण। पटना स्मार्ट सिटी मिशन के तहत गांधी मैदान का सौंदर्यीकरण और आसपास की इमारत को रोशन करने वाले प्रोजेक्ट के तहत 25 दिसंबर से पहले बिहार की सबसे ऊंची इमारत बिस्कोमान भवन और साथ ही ज्ञान भवन और बापू सभागार की सूरत बदलने वाली है। बता दें कि इन भवनों को रंग बिरंगी लाइटों से सजाया जाएगा। मालूम हो कि इस मिशन के तहत दस बिल्डिंग शामिल हैं, लेकिन इसमें बिस्कोमान भवन को जोड़े जाने के बाद अब यह संख्या बढ़कर ग्यारह हो गई है। इस प्रोजेक्ट की कुल लागत लगभग आठ करोड़ रुपए है। इस बारे में पटना स्मार्ट सिटी लिमिटेड के प्रबंध निदेशक अनिमेश कुमार परासर के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया कि इस प्रोजेक्ट की शुरुआत पिछले वर्ष की गई थी, जिसके तहत गांधी मैदान के आसपास स्थित दस बिल्डिंग को अलग अलग थीम पर बहुरंगी रोशनी से सजाया जाएगा। यह काम क्रिसमस यानी कि पच्चीस दिसंबर से पहले पूरा करने का लक्ष्य रखा गया है। अब तक आठ जगहों पर रंग बिरंगी लाइट लग चुकी है, वहीं बाकी बची जगहों पर काम जारी है। बिहार में गिरने लगा पारा। बिहार के मौसम में एक बार फिर से पलटी मार दी है। बता दें कि बीते दिन बिहार की राजधानी पटना सबसे ज्यादा ठंड रही। ऐसे में मौसम विभाग के द्वारा जारी किए गए ताजा भविष्यवाणी के अनुसार राज्य में बारिश से तो राहत मिल गई है, लेकिन अब पारे के गिरते रहने की आशंका भी जाहिर की गई है। मालूम हो कि बीते दिन इक्कीस डिग्री सेल्सियस के साथ पटना ने बिहार में सबसे कम अधिकतम तापमान दर्ज कराया। वहीं इस लिस्ट में दूसरे नंबर पर बाईस दशमलव पांच डिग्री सेल्सियस के साथ वैशाली रहा। इसके अलावा अन्य जिलों में अधिकतम तापमान छब्बीस डिग्री सेल्सियस के आसपास देखा गया। पटना मौसम विभाग के मुताबिक अब धूप तो रहेगा, लेकिन साथ ही साथ कनकनी भी बढ़ती जाएगी। राज्य में पछुआ और उत्तर पछुआ हवा का प्रवाह सतह से पाँच दशमलव आठ किलोमीटर ऊपर तक बना हुआ है, जिससे अगले चौबीस घंटे के दौरान राज्य का मौसम आमतौर पर शुष्क बना रहेगा। साथ ही बिहार के कुछ जिलों में एक या दो स्थानों पर घना कोहरा छाए रहने का पूर्वानुमान है। चिल्ड्रन रिहेबिलिटेशन ट्रस्ट के द्वारा सेरेब्रल पाल्सी के ऊपर एक दिवसीय कार्यशाला का आयोजन। बीते दिन रविवार को चिल्ड्रन रिहेबिलिटेशन ट्रस्ट के द्वारा सेरेब्रल पाल्सी के ऊपर एक दिवसीय कार्यशाला का आयोजन किया गया, जिसमें मुख्य अतिथि एवं वक्ता डॉक्टर ध्रुव मेहता मुंबई के जाने माने सीनियर भौतिक चिकित्सक ने बिहार के भौतिक चिकित्सा के क्षेत्र में काम कर रहे चिकित्सकों का मार्गदर्शन किया। कार्यशाला में शामिल लोगों ने सेरेब्रल पाल्सी के ग्रस्त बच्चों के उपचार की नई तकनीकों को सीखा। डॉक्टर ध्रुव मेहता ने बताया कि आज समय में जन्म से या जन्म के बाद बहुत बीमारी होती है, जिसको समय से जांच कर बहुत हद तक ठीक किया जा सकता है। इस कार्यक्रम में आईजीआईएमएस के भौतिक चिकित्सक doctor Vinay Pandey, doctor Avinash Chaudhary, doctor Joshni Pandey, doctor Runjhun Agarwal एवं डॉक्टर सुनील भी शामिल रहे। कार्यक्रम का आयोजन डॉक्टर प्रशांत भूषण ने किया। कार्यशाला में बिहार एवं झारखंड राज्य से 50 प्रतिभागी ने भाग लिया। पटना आर्टिफिशियल लिम्ब एवं रिहैब सेंटर ने भी अपना उपस्थिति दर्ज कराया। इस कार्यशाला में आए सभी प्रतिभागियों को प्रतिभागी प्रमाण पत्र दिया गया। मंच का संचालन डॉक्टर अविनाश चौधरी ने किया। डॉक्टर सुजीत कुमार ने कार्यक्रम को सफल आयोजन में बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। अरिजीत सिंह के कॉन्सर्ट का नया डेट आया सामने। बिहार की राजधानी पटना में बॉलीवुड के मशहूर सिंगर अरिजीत सिंह के कॉन्सर्ट को लेकर नया डेट सामने आ चुका है। बता दें कि अब अरिजीत सिंह का यह कॉन्सर्ट 27 जनवरी 2024 को आयोजित होने वाला है। हालांकि पहले यह कार्यक्रम 10 दिसंबर 2023 को आयोजित होने वाला था, लेकिन पूर्वी क्षेत्रीय परिषद की बैठक के कारण इसे पोस्टपोन कर दिया गया। ऐसे में अब ऑर्गेनाइजर की ओर से नई डेट की घोषणा कर दी गई है। वहीं इन सबके अलावा अब कॉन्सर्ट का वेन्यू भी बदल दिया गया है, क्योंकि इस दौरान गांधी मैदान में गणतंत्र दिवस को लेकर तैयारियां चल रही होगी। बता दें कि अब अरिजीत सिंह का यह कॉन्सर्ट वेटरनरी कॉलेज ग्राउंड में आयोजित होने वाला है। वहीं जिन लोगों ने पहले ही इस कॉन्सर्ट का टिकट करवा लिया है उनकी टिकट वैलिड रहेगी। अगर आप भी उन लोगों में हैं जो इस कॉन्सर्ट का मजा लेना चाहते हैं तो इनसाइडर डॉट इन पर जाकर आप अपना टिकट बुक कर सकते हैं। 24 दिसंबर को बनारस में रैली करेंगे सीएम नीतीश। 2024 में होने वाले लोकसभा चुनाव को लेकर सभी पार्टियों की ओर से अपनी अपनी तैयारी शुरू कर दी गई है। इसी कड़ी में बिहार के मुख्यमंत्री Nitish kumar भी आगामी 24 दिसंबर को देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के संसदीय क्षेत्र बनारस में रैली करने वाले हैं। बता दें इस बात की जानकारी प्रदेश जदयू के प्रभारी ग्रामीण विकास मंत्री श्रवण कुमार के द्वारा दी गई है। उन्होंने कहा कि विदेशी हाथों में संपत्तियों को औने पौने दाम पर बेचा जा रहा है। जो जानकारी मिल रही है बनारस का एयरपोर्ट निजी क्षेत्र में दिया जा रहा है, तो सभा कर वहां उत्तर प्रदेश लोगों को मुख्यमंत्री Nitish kumar सचेत करेंगे। उन्होंने कहा कि बिहार से अभियान शुरू हुआ है, उत्तर प्रदेश के रास्ते है दिल्ली के लाल किला तक जाएगा। मालूम हो कि मुख्यमंत्री Nitish kumar उत्तर प्रदेश के अलावा अन्य राज्यों में भी अपनी रैली करने वाले हैं। हालांकि वह चुनाव प्रचार का बिगुल बनारस से फूकेंगे। ऐसे में सीएम नीतीश के आगमन को लेकर तैयारी शुरू कर दी गई है। बिहार में पाकिस्तानी फंडिंग का नेटवर्क खंगाल रही पुलिस। पूर्णिया पुलिस के द्वारा पाकिस्तान से ऑनलाइन माध्यम से नेपाल में आए पैसे को कैश कर भारत में खपाने वाले अंतर्राष्ट्रीय गिरोह के तीन भारतीय एजेंट की गिरफ्तारी करने के बाद इस फंडिंग के पूरे नेटवर्क को संभालने का काम किया जा रहा है। बता दें कि उनके द्वारा लगाए गए अनुमान के अनुसार पिछले एक सालों में पाकिस्तान से भाया नेपाल भारत के विभिन्न बैंक खातों में से सौ करोड़ से अधिक का ट्रांजैक्शन हो चुका है। ऐसे में यह ट्रांजैक्शन किस वजह से हुआ है, यह भी जानने की पुलिस के द्वारा कोशिश की जा रही है। उनका मानना है कि पाकिस्तानी गिरोह का भाया नेपाल भारत में अपना बड़ा नेटवर्क बनाया है। मालूम हो कि गिरफ्तार भारतीय एजेंट के द्वारा पुलिस को बताया गया था कि पाकिस्तान हैंडलर द्वारा एरिया के गिरफ्तार इन तीन अपराधियों के माध्यम से पड़ोसी देश नेपाल में बैंक अकाउंट खुलवाया जाता था और इस अकाउंट्स में अपराध से संबंधित पैसे जमा करवाए जाते थे। इस अकाउंट को खुलवाने के लिए कुल राशि का दो प्रतिशत और भारतीय एजेंट को पांच प्रतिशत दिया जाता था। यह सिलसिला पिछले एक वर्ष से चल रहा है। बिहार में पीएम आवास योजना में हुई गड़बड़ी पर बीजेपी ने की जांच की मांग। बिहार के 10 जिलों के प्रधानमंत्री आवास योजना के अंकेक्षण में महालेखाकार बिहार के द्वारा बड़े पैमाने पर गड़बड़ी उजागर का खुलासा किया गया है। दरअसल इस योजना के तहत दी जाने वाली राशि अयोग्य लोगों को दी गई है। ऐसे में अब इसको लेकर बीजेपी के द्वारा इस मामले की जांच करने की भी मांग की गई है। बता दें कि नेता प्रतिपक्ष विजय कुमार सिन्हा के द्वारा दावा किया गया है कि प्रधानमंत्री ग्रामीण आवास योजना में मृतकों के नाम पर पैसा जारी कर दिया गया है। महालेखाकार के द्वारा अभी मात्र दस जिलों का ही ऑडिट किया गया है, शेष अट्ठाईस जिलों का भी यही हाल होगा।
वहीं सुशील कुमार मोदी के द्वारा भी कहा गया कि महालेखाकार की अंकेक्षण टीम के द्वारा यह भी पाया गया है कि गलत खाते में किस्तों का भुगतान जैसी अनियमितता में अनेक मामले पाए गए हैं। बिहार सरकार के द्वारा भी इसे स्वीकार किया गया है। इसलिए ग्रामीण विकास विभाग के द्वारा सभी उप विकास आयुक्तों को पत्र लिखकर कहा गया है कि मृत लोगों के नाम पर भुगतान, अयोग्य लोगों को किस्तों का भुगतान, गलत खातों में भुगतान के मामलों की तहकीकात किया जाए और साथ ही भारत सरकार के दिशा निर्देशों का भी कड़ाई से पालन किया जाए। राजीव प्रताप रूडी ने जलेबी खाकर उठाया सोनपुर मेले का मजा। विश्व प्रसिद्ध सोनपुर मेले की शुरुआत हो चुकी है, जो कि 26 दिसंबर तक चलने वाली है। बता दें कि बीते दिन रविवार को करीब 10 लाख लोगों के द्वारा सोनपुर मेले का आनंद लिया गया। वहीं इस 10 लाख लोगों में एक सारण से बीजेपी सांसद राजीव प्रताप रूडी भी शामिल है। दरअसल बीते दिन अपने समर्थकों के साथ राजीव प्रताप रूडी पैदल मेला घूमते नजर आए। वह काफी देर तक पैदल ही मेला का आनंद लेते रहे और इस बीच उन्होंने गुड़ से बनी जलेबी का भी मजा लिया। हालांकि मेले में भीड़ ज्यादा होने के कारण उन्हें मेला घूमने में परेशानी हो रही थी। ऐसे में भीड़ को बढ़ते हुए देख उन्होंने अपनी गाड़ी की ओर इशारा करके गाड़ी बुलवाई और लोगों को टाटा कर वहां से अलविदा हो गए। रिंकू सिंह की युवराज सिंह की तुलना पर सुनील गावस्कर का बयान। भारतीय टीम के युवा खिलाड़ी रिंकू सिंह की युवराज सिंह की तुलना पर भारत के महान बल्लेबाज सुनील गावस्कर के द्वारा स्टार स्पोर्ट्स से बातचीत करते हुए अपनी प्रतिक्रिया दी गई है। उन्होंने कहा कि टैलेंट एक ऐसी चीज है जो हर दिन किसी को नहीं दी जाती। आप खेल से प्यार कर सकते हैं, आप पूरे दिन खेल सकते हैं, लेकिन कभी कभी आप जानते हैं कि आपके पास पर्याप्त टैलेंट नहीं है। लेकिन रिंकू सिंह को विश्वास है कि वह ऐसा कर सकते हैं और उसने पिछले दो तीन सालों में यही किया है। भारतीय फैंस अभी से ही रिंकू की क्षमता की तुलना सबसे महान भारतीय क्रिकेटरों में से एक युवराज सिंह से कर रहे हैं। वह भारत की टीम का हिस्सा है। अब उनसे बहुत सारी उम्मीदें हैं। वे अब उनसे दूसरे युवराज सिंह बनने की उम्मीद कर रहे हैं। युवराज ने भारतीय क्रिकेट के लिए जो किया उसका अगर आप एक अंश भी कर सकते हैं तो उन्होंने शानदार प्रदर्शन किया होगा। जानिए आज बिहार में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। बिहार में आज यानी सोमवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए। इसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव पाँच नौ रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव तीन छह रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ आठ दशमलव शून्य पाँच रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव सात सात रुपए प्रति लीटर मिल रहा है। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव नौ आठ रुपए और डीजल छियानवे दशमलव पाँच चार रुपए प्रति लीटर है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव दो चार रुपए और डीजल कीमत चौरानवे दशमलव नौ पाँच रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव तीन शून्य रुपए प्रति लीटर और डीजल की कीमत पंचानवे दशमलव शून्य तीन रुपए प्रति लीटर है। बता दें कि बिहार में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव सात चार रुपए प्रति लीटर और डीजल छियानवे दशमलव तीन छह रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है। अब बढ़ते हैं आज के पांच सवाल की ओर। हमारा पहला सवाल है, गया में पर्यटकों को एरियल व्यू का मजा लेने के लिए कितने रुपए चुकाने होंगे? ऑप्शन ए दो हजार रुपए, ऑप्शन बी तीन हजार रुपए, ऑप्शन सी पांच हजार रुपए, ऑप्शन डी सात हजार रुपए। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी सात हजार रुपए। अगला सवाल, Bihar Global Investor Summit में भारत देश के अलावा और कितने देश के निवेशक शामिल होने वाले हैं? ऑप्शन ए दस देश, ऑप्शन बी बारह देश, ऑप्शन सी तेरह देश, ऑप्शन डी पंद्रह देश।
इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी तेरह देश। अगला सवाल, Janakpur Dham में अनाज से तैयार हो रही सीताराम की कलाकृति कितनी फीट लंबी और चौड़ी है? ऑप्शन ए 121 फीट लंबी और इक्यानवे फीट चौड़ी, ऑप्शन बी 131 फीट लंबी और इक्यानवे फीट चौड़ी, ऑप्शन सी एक सौ इक्यावन फीट लंबी और 101 फीट चौड़ी, ऑप्शन डी 200 फीट लंबी और 150 फीट चौड़ी। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए 121 फीट लंबी और इक्यानवे फीट चौड़ी। अगला सवाल, सीएम नीतीश बनारस में कब रैली करने वाले हैं? ऑप्शन ए 20 दिसंबर, ऑप्शन बी 24 दिसंबर, ऑप्शन सी 28 दिसंबर, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी 24 दिसंबर। अगला सवाल, अरिजीत सिंह के कॉन्सर्ट पटना में कब होने वाले हैं? Option A 12 January, option B 20 January, option C 24 January, option D 27 जनवरी। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी 27 जनवरी। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है धनंजय कुमार, गोनर शर्मा, उमेश श्रीदेव, नुनू गोल कुमार, रवि कुमार राम, राजकिशोर महतो, नंद कुमार सिंह, बाबूलाल मरांडी, राजेश कुमार, सदुल्ला पलवी, राजेश कामत, अनीता कुमारी, सुजीता मस्ताना, अनवर करीम खान, नौशद राजा। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, भारतीय टीम के युवा खिलाड़ियों में आपका मन पसंदीदा युवा खिलाड़ी कौन है? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देखें तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।